Hello friends and my dear students, I hope you all are fine and doing well. So today in this class we are going to study about types of angles. मुझे पूरी आशा है कि आप लोग स्वस्थ होंगे और आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ एंगल्स और कोणों के प्रकार। हमने इसका जिक्र अपने क्लास में किया था, जो हमारे बच्चों के द्वारा एक एक्टिविटी के माध्यम से डेमोन्स्ट्रेशन किया गया था। सो, हम आज इसका proper definition English as well as Hindi both discuss करेंगे। So without wasting time let start. So first of all we'll study about acute angle. So if I talk about in English, so we will write like this: acute angle, an angle that is greater than 0 degree and less than 90 degree. This is acute angle. This is a definition, uh, in English. And here if we talk about Hindi, अगर हम हिंदी में बात करें तो इसका, इसका नाम होता है हिंदी में न्यून कोण, जिसका मतलब न्यून मीन्स छोटा कोण, और जिस कोण का माप 0 डिग्री से बड़ा और 90 डिग्री से छोटा हो उसे न्यून कोण कहते हैं। न्यून का अर्थ मैंने यहाँ पे दर्ज लिख दिया है। न्यून का अर्थ छोटा, अर्थात 0 से बड़ा और 90 से छोटा, वही न्यून कोण होता है। ये यहाँ पे एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने यहाँ लिखा है 45 डिग्री। सो ये 45 डिग्री, 50 डिग्री, 55, 60 में 90 से कम, तो आपका 89 भी हो सकता है। सो अगला हम चलेंगे सम, और इंग्लिश में बोलेंगे राइट एंगल। सो दो किरणों के बीच ये किरण है, ठीक है, ये स्टार्टिंग पॉइंट और यहाँ से ये अनंत तक जाएगी। सो दो किरणों के बीच, ठीक है, दो किरणों के बीच 90 अंश के कोण को समकोण कहते हैं, अर्थात जिस कोण का माप 90 degree, exactly 90 degree. So English में इसको हम बोल, as I have explain, nine, uh, right angle. So an angle that is exactly 90 degree. All right, so this is right angle. Next obtuse angle, जिसको हम अधिक कोण भी कहते हैं। An angle that is greater than 90 degree and less than 180. Definition is so simple and easy that everyone can remember. So, यदि आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो आप बीच-बीच में लाइक और सब्सक्राइब जरूर करते रहें और शेयर भी करते रहें। ओके, नेक्स्ट इन हिंदी में हम देखेंगे इसको हिंदी में, जिस कोण का माप 90 से बड़ा और 180 से छोटा हो उसे अधिक कोण कहते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कोण बना दिया है जिसका वैल्यू दिया है 145 डिग्री। सो जैसे हमने मेंशन किया कि 90 से बड़ा, तो 110, 120 और 180 से छोटा। I hope it is easy to understand. Next, ऋजु कोण या सरल कोण। अगर कहीं ऋजु कोण दिया है तो घबराएंगे नहीं, उसे सरल कोण भी बोलते हैं, स्ट्रेट एंगल। जिस कोण का माप देखिए बिल्कुल स्ट्रेट 180 डिग्री, जिस कोण का माप 180 हो उसे ऋजु कोण या सरल कोण कहते हैं।
तेरी बाहें मेरी पनाह।
So straight angle, very simple definition in, in English, an angle that is exactly 180 degree. Next, fifth number, reflex angle. So reflex angle आप इसको बोल सकते हैं बृहत कोण या प्रतिवर्ती कोण। An angle that is greater than 180 degree and less than 360 degree. So बृहत एंगल जिस कोण का माप 180 से बड़ा और 360 से कम हो उसे बृहत कोण कहते हैं, प्रतिवर्ती कोण बोल सकते हैं। जैसे 240 डिग्री 360 से तो कम है और 180 से ज़्यादा है। नेक्स्ट, नेक्स्ट पूर्ण, इसको बोलते हैं पूर्ण कोण, complete angle, full angle. Complete angle भी बोल सकते हैं, full angle. An angle that is exactly 360 degree means that is complete angle. और इसको हम लोग कुछ इस प्रकार से बनाएंगे, ठीक है। जिस कोण का माप 360 डिग्री हो उसे पूर्ण कोण या कंप्लीट एंगल बोलते हैं, ठीक है।